आज हमारे साथ एक बहुत ही यूनिक चीज हुई जो आज तक कभी पहले हमारे साथ नहीं हुआ हालो एब्रिवान वेल्कम बैक टू माई चानल श्वेता गुपता और आज मैं आयो ही हुँ दिल्ली अपनी सिस्टर के यहाँ पर तो मेरी सिस्टर रहती है कमला नगर के पास और मुझे यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टन काम है तो आपको बता देती हूँ मैं मेरे जो इयर लोब है तो आप देख सकते हैं इसमें जो यह पियर्सिंग है छेद बहुत जादा बड़े हो गए हैं और अल्मोस्ट मेरे कान बिल्कुल ऐसा लगता है रिसे कि कटने वाले हैं जबकि मैं कोई हवी इयरिंग्स भी नहीं पहनती हूँ तो यह छेद बहुत जादा और थोड़ा बहुत जो शॉपिंग करेंगे वह भी मैं आपको दिखा दूंगी तो चलिए चलते हैं कमला नगर तो हम पहुंच गए हैं कमला नगर और कमला नगर में बड़े-बड़े ब्रैंड्स के बहुत सारे शोरूम्स हैं जिन पर आपको मिल जाता है एक बहुत ही अ बिंदल्स का और बिंदल्स पर बेस्ट कलेक्शन है मतलब जित्ते भी बिंदल्स है यहां का बिंदल्स मेरा फेवरेट है और इस तरीके की छोटी-छोटी दुकाने यहां पर बहुत सारी है जिन पर आपको मिल जाएगी जंग जुलरी, हैंकी, सॉक्स, मास्क, शेड्स, औ क्रॉप टॉप एड एवरेटिंग तो इन छोटी-छोटी दुकानों पर रेट्स काफी ठीक होते हैं आप थोड़ा बहुत बारगेन भी कर सकते हो और बहुत ही अच्छी डिल्स आपको मिल जाती है तो हमने यहां से लिए यह six pair of studs जो की भाया ने हमें दिये 100 रुपीज म बाद हमें दिखे यह एप्रेंट तो एप्रेंट का साइज थोड़ा सा चोटा था लेकिन मुझे लगा 70 रुपीज में क्या बुरा है तो 140 रुपीज में मैंने यहां से दो एप्रेंट लिए और उसके बाद हम बड़े आगे और मुझे दिख गई यह हैंकीज की शॉप जिस पर बहुती सॉफ्ट फैबरिक में बड़े ही सुन्दर प्यारे-प्यारे से हैंकीज थे तो यहां से मैंने हैंकीज लिए वो भी मुझे काफी सस्ते में मिल गए और उसके बाद मैं पहुची टीशेट्स लेने मुझे अपनी बेटी के लिए टीशेट्स और लोर्स लेने थे जो की समर्स में घर में पहनने में काफी कमफर्टेबल रहते हैं तो यहां से हमने कुछ एक टीशेट्स ली और इन टीशेट्स का प्राइस था 200 रुपीज इच तो 200 रुपे में टीशेट्स कोई बुरी नहीं है उसके बाद यह इस तरीके की शर्ट्स थी जो की 250 रुपीज इच में भी थी 350 में भी थी सबके अलग-अलग प्राइज थे और यहां पर बहुत ज़्यादा बार्गेन आप नहीं कर सकते हो लेकिन इस शॉप पर प्राइस काफी ठीक है प्राइस बताते जाना इस तरी बुप्टी का है इसमें करण नहीं के पांच यह बहुत लंबा है प्रदेशी गार्मेंट्स और शॉपिंग करने के बाद हम लोग पहुच गए यह लोप की पेस्टिंग करवाने और यहां कमला नगर में बहुत सारी शॉप्स जो दवाई की मदद से यह कान का छेद बंद करते हैं लेकिन जहां से मैंने करवाया वो बताते हैं कि यह बेस्ट शॉप है और यह बेस्ट ट्रीट्मेंट करते हैं काफी फेमस है यह इसकी डिटेल्स वगरा मैं आपको आगे दूंगी वीडियो के अंदर तो यहां पर और यहां पर बहुत सारे चोटे चोटे बच्चे घुम रहे थे इस तरीके की बास्किट्स लेकर के जिसमें वह में वो स्क्रणची इस च्लचे जिस में चुटा चोटा सामान बेच रहे थे तो मुझे लगता है कि ऐसे बच्चों से कुछ ना कुछ ले लेना चाहिए क्यो तो मैंने उनसे पूछा आपका best seller क्या है तो उन्होंने बताया ये nachos sweet corn उनका बहुत tasty होता है नाचोस वाला sweet corn ट्राई किया और actually ये बहुत ही ज़ादा tasty था बहुत yummy था काफी different flavor था उसका और as usual मैंने उनसे इसकी recipe भी पूछी डाली कि आपने इसमें क्या के डाला है तो बहुत सारे ingredients थे बहुत सारा masala था तो मैं ट्राई करूँगी घर पे इसको बनाना और ये बाटा क ये शोरूम के जस सामने खड़े हुए थे और काफी अच्छी वराइटीन के पास sweetcons की थी और शॉर्ट था 250 रुपीज पर शॉर्ट तो 450 रुपीज में पूरा सेट एक बन गया था हमारा तो चारपा सेट्स लिये यहां से मैंने अगर आपको shopping hall देखना है तो आप मुझे comment करके बताईएगा मैं अलग से बना दूँगी कि मैंने यहां से क्या-क्या लिया और उसक शूट करना लाउड नहीं था इसलिए मैं शूट नहीं गर पाई तो उनके पास कुछ ऐसा chemical जैसी चीज थी वह उन्होंने ऐसे लगा दी थी पूरे एयर लोप पर हलका सा मुझे जलन और बहुत हलका सा पेन हुआ था और जादा कुछ नहीं हुआ और उन्होंने बोला है क और यह टेप जो है ना यह मुझे कल उतार देनी है नहाने के बाद मतलब एक दिन इसमें कुछ भी पानी वगरण नहीं जाना चाहिए और उसके बाद इसकी उपर लगाना है सर्सो का तेल तो दिन में कम से कम आठ सेदस बाद सर्सों का तेल लगाना है और अगर हम ज्याद इसे उंगली पे लेकर और लगा लेना है सरसो का तेल और यह 15 दिन के अंदर अंदर उन्हें बोला है कि यह पूरा बंद हो जाएगा जो पिरसिंग हुई थी वो बंद हो जाएगी और उसके बाद फिर से नई पिरसिंग होगी तो इस पूरे ट्रीटमेंट के उन्होंने क्लिक करके भी सकते हो अगर पूरी स्किन वहां पर जुड़ जाएगी उसके बाद ही हम पिरसिंग करेंगे आज हमारे साथ एक बहुत ही यूनिक चीज हुई जो आज तक कभी पहले हमारे साथ नहीं हुआ तो हुआ यह कि मेरी जो भानजी है मान्या उसको हैर कट कराना था matahlin कराबी तो मैंने का चलो आया है तो मैं भी कराया लेति कुं तो मैं भी वैटड़ि ट्रिमिंग कराने के लिए चांग करते हैं एक रम्ग का pillows स्ट्रिमिंग परे सहां तो हमारा पुरा काम हो गया हैर कट होगयाtoo करने लगे और मुछ नंहोंने में ठраф प्रश्श किए तो मैंने का क्यों 300 हुए ना तो उन्होंने बोला कि आपका हमने कॉम्प्लिमेंटरी किया है उन्होंने मेरे हेर कट के सिर्फ 50 रुपीज चार्ज किया तो एसा था औरρέकल फिर से जाऊंगी थोरी वो श्पिंग मुझे और करनी है कुछी चीज़े मैंने ले ली है कुछ चीजे मुझे और लेनी है तो मैं कल भी दिखाऊंगी आपको कि हम क्या क्या लेने जा रहे हैं चलिए कल मिलते हैं अब Hello everyone, आज है year pasteing का second day और और भाईया ने बोला था कि आप सेकिंड ये टेप हटा सकते तो टेप हटा के देखते हैं कि क्या चेंजज आये हैं कान में कुछ आये हैं या नहीं आये हैं कॉटन लगी हुई है अंदर शाहिद तो कह रहे थे कि अभी कुछ दिन तक ऐसे ही दिखेगा कान और उसके बाद इसके ओपर स्केन आ जाएगी और उसके बाद फिर ये जुड़ जाएगा अब मुझे इसके ओपर सरसो का तेल लगाना है और इसके बाद हम लोग जाएंगे थोड़ी शॉपिंग करने शाम को अभी तो दो पहर है बहुत जादा धूप है तो हम लोग निकलेंगे शाम को लगबग पांच बजे तब मैं आपको मार्केट कुमाऊंगी तो आज हम पहुँच गए हैं बंगलो रोड और बंगलो रोड पर भी बहुत ही अच्छी स्ट्रीट मार्केट लगती है अगर आप इस तरीके की जॉबरी के शौकीन है आपको पसंद है इस तरीके की जन्क जॉबरी तो यह आपके लिए प्रॉफेक्ट प्लेस है बाई करने के लिए तो वहाँ पर बहुत ही अच्छा कलेक्शन आया हुआ था ज्विल्री का तो मैंने जिसे compare किया मेन कमलानगर में और बंगलो रोड में तो बंगलो रोड में ज्यादा अच्छा कलेक्शन था जंग ज्विल्री का और बहुत ही अच्छे अच्छे इयरिंग, स्टाड्स, हूप्स उनके पास थी और ये था एक बहुत ही क्यूट सा इवल आई तो बेटी को बहुत ज़्यादा पसंद आया और इस तरीके के स्टाड्स और बैंगल्स भी वहाँ पर मिल रहे थे प्लस आजकल इस तरीके के चोकर बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है तो चोकर का भी उनके पास अच्छा खाजा कलेक्शन था यहां पर 50 रुपीज से लेकर के 200 रुपीज तक में आपको बहुत ही अच्छी जंक ज्वलरी मिल जाएगी और उसके बाद फिर से हम लोग पहुँच गए समर्स की शॉपिंग करने तो हमने यहां से ट्राउजर्स लिए क्रॉप टॉप्स लिए और पजामाज लिए तो काफी अच्छा कलेक्शन था क्रॉप टॉप्स का भी तो 200 रुपीज इच में बहुत ही अच्छे क्रॉप टी शर्ट भी मिल रही थी 200 रुपीज तक में काफी अच्छा कलेक्शन था यहां से मैंने बहुत सारे क्रॉप टॉप टॉप लिए तो यह आज कल बहुत ट्रेंड में है साड़ी के साथ भी और हाइवेस जीन के साथ भी बच्चों के अपर अच्छे लगते हैं तो काफी स जो है जुदनी शुरू हो गई है एम रेली हैपी टू सी दिस और इसके पर एक पपड़ी सी आ गई है और इस तरीके की जो यह पपड़ी आएगी ना इसको निकालना नहीं है इसके उपर हर आदे घंटे बाद या एक घंटे बाद सरसो का तेल लगाना है तो मैं कैसे लग जाएंगे तो फिंगर चिकनी हो जाएगी और शायद फिर मैं ना लगाऊं इतनी बार जितनी बार मैं अब लगा रहे हूं तो अच्छे से बस हमें यह केर करनी है अपने कानों की आगे पीछे दोनों तरफ सरसो का तेल लगाना है और विदिन 15 डेज यह पूरा हील हो करूंगी अभी के लिए मैं आपको सिर्फ इतना बता सकती हूं कि आधर्श और पियर सिंग के नाम से है इनकी कमला नगर में शॉप और इनका ट्रीटमेंट जो है वह बेस्ट ट्रीटमेंट है अगर आपको अपडेट चाहिए मेरे यह पर कि किस तरीके से यह हुआ है क्या रिजल्ट मुझे मिला है तो मैं आपको बीच बीच में अपडेट देती रहूंगी आप मेरे चानल श्वेता गुपता को सब्सक्राइब कर लीजिए गा और बेल नोटिफिकेशन को ओन करिएगा जिससे की आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहें कोई भी वीडियो आप